किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन के भाव के बारे में। जैसा कि दोस्तों अभी मार्च महीना चल रहा है, मार्च महीने में भी लहसुन के भाव में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल रही है। जैसे जैसे दिन प्रतिदिन निकलते जा रहे हैं वैसे वैसे लहसुन के भाव में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल रही है। वैसे दोस्तों देखा जाए तो जो ऊटी लहसुन होता है, ऊटी लहसुन का बोरबाला इस साल काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। ऊटी लहसुन किसानों का दस हज़ार के भाव से भी ऊपर बिक चुका है। जो अच्छा क्वालिटी का माल, जो मोटा माल आ रहा है, वह दस हज़ार रुपये के भाव से भी ऊंचा बिक रहा है। और अभी कुछ दिनों पहले मंडियां बंद थी, उस समय पर लहसुन की आवकें जब मंडियां खुली थी उस समय पर लहसुन की आवकें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही थी। इस साल लहसुन का रकबा किसानों ने कम बोया था, यानी कि पिछले साल के बजाय इस साल लहसुन का रकबा बुआई के आधार पर बहुत ही कम है, लेकिन उत्पादन किसानों का काफ़ी अच्छा देखने को मिला था। एंडिंग पर कुछ रोग बढ़ गया था, लेकिन भाव के उसके उत्पादन के ऊपर कोई भी प्रभाव देखने को नहीं मिला है। अब हम आगे बात करते हैं कि आगे चलकर लहसुन का भाव क्या रहेगा, लहसुन के भाव में कितनी तेजी आएगी, आपको लहसुन बेचना चाहिए या रोकना चाहिए, किन किन कारणों की वजह से लहसुन के भाव में तेजी आ सकती है, पूरी जानकारी के साथ हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। अगर दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जिन पर किसान संबंधित बातें और नई नई जानकारियाँ मिलती रहेगी। अगर दोस्तों बात करें तो अभी मार्च महीना पूरा हो चुका है और अभी अप्रैल महीना चल रहा है। आज अप्रैल महीना की सत्रह तारीख या अठारह तारीख हो गई है। इन तारीख के बीच अब लास्ट सप्ताह यानी कि मंडियां चालू होने का बच्चा है। लास्ट सप्ताह में अब लहसुन के भाव में तेज़ी तो दिखाई दे रही है। आपको अभी लग रहा है कि ऊटी लहसुन ऊटी लहसुन अभी किसानों का आठ हज़ार रुपये जो समथिंग बड़ा माल, जो मीडियम माल होता है, वह आठ हज़ार रुपये किसानों का बिक रहा है। यहाँ पर किसानों से काफ़ी ज़्यादा तेज़ी बढ़ती जा रही है। किसानों ने लहसुन के भाव में काफ़ी ज़्यादा उम्मीद लगा रखी है और लहसुन का भाव किसानों को अच्छा मिल रहा है। आगे देखा जाए तो जब अप्रैल ख़त्म हो जाएगा और मई आ जाएगी तो मई में भी किसानों को अच्छा भाव देखने को मिलेगा, क्योंकि इसका एक कारण निकल कर आ रहा है कि इस साल लहसुन की आवकें ज़्यादा आ रही है तो भी लहसुन का भाव बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अगर इस बार इस महीने में लहसुन की आवकें काफ़ी ज़्यादा थी तो भी किसानों का किसानों को भाव अच्छा मिल रहा है, तो आगे चलकर भी किसानों को भाव अच्छा मिलेगा, क्योंकि लहसुन की आवकें कमज़ोर ना आ रही है, मीडियम आवकें बनी हुई है। आगे चलकर लहसुन का जो स्टोरेज है, स्टॉक है, वह किसानों के पास ख़त्म हो जाएगा, तो जो मई महीना आ रहा है, मई महीने में किसानों के पास लहसुन का स्टॉक नहीं बचेगा, उसके आधार पर लहसुन के भाव में तेजी देखने मिलना शुरू हो जाएगी। अगर मंडियों में धीरे धीरे आवकें अब बढ़ेगी नहीं, धीरे धीरे घटेगी, तो आवकें अगर घट रही है, लहसुन की मांग बढ़ रही है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकती है। एक बात बता देता हूँ कि जो लहसुन का भाव है वह लहसुन का भाव माल की क्वालिटी पर निर्भर करता है। अगर आपके पास छोटा अंटी माल है तो उसका आपको मार्केट में लहसुन भाव कम मिलेगा, और अगर वही माल अगर क्वालिटी अच्छी है, सफ़ेदी है, पर्दा मजबूत है, तो वह भाव आपका आठ हज़ार से नौ हज़ार रुपये उट्टी लहसुन बिक जाता है। देसी लहसुन में भी पिछले साल के बजाय इस साल काफ़ी ज़्यादा तेज़ी है और इस साल लहसुन की तेज़ी मंडी रिपोर्टें बता रही है कि आगे चलकर भी आपको लहसुन के भाव में काफ़ी ज़्यादा तूफानी तेज़ी देखने को मिल सकती है। क्योंकि दोस्तों इसके कारण आपको इस वीडियो में समझ में आए होंगे, लहसुन की क्वालिटी किसानों के पास अच्छी है, आगे चलकर लहसुन की आवकें भी किसान भाई रोक रहे हैं। ऐसा करने से किसानों को आगे चलकर भाव भी अच्छा मिलेगा। तो मई महीने में लहसुन के भाव में उतनी ही तेज़ी देखने को मिलेगी जितनी अप्रैल महीने में मिली है, उससे भी कई ज़्यादा ज़्यादा बेहतर देखने की मिल रही है। तो दोस्तों आप अपने लहसुन को किस प्रकार से बेचते हैं, आप अपने लहसुन को बेचने का निर्णय स्वयं के विवेक से जरूर लेवे। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। जय जवान जय किसान।